corona काल में भी शहर के दिल्ली पब्लिक स्कूल के विद्यार्थियों के अभिभावकों से फीस वसूलने के लिए स्कूल प्रबंधन की ओर से दबाव तंत्र का उपयोग किया जा रहा है, जिससे सख्त नाराज पेरेंट्स ने जिलाधिकारी इन्हें ज्ञापन सौंपा और मांग पूरी नहीं किए जाने पर तीव्र आंदोलन छेड़ने की बात पेरेंट्स ने BCN समक्ष कही। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता संजय मिरे की ग्राउंड रिपोर्ट पेरेंट्स के साथ जिलाधिकारी कार्यालय से।
माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का पालन भी नहीं कर रहे हैं nagpur के प्राइवेट स्कूल। 4 मई को सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि 15 पेरेंट्स फीस में रियायत दी जाए एवं किसी भी पेरेंट्स को स्कूल फीस भरने के लिए मजबूर न किया जाए, परंतु फिर भी प्राइवेट स्कूल बच्चों का रिजल्ट रुकाना एवं ऑनलाइन के बाहर करने जैसी कार्रवाई फीस के लिए दबाव बनाने के लिए कर रहे हैं। इसके खिलाफ गुरुवार सुबह 11 बजे Kamptee road Delhi public school में भी पेरेंट्स ने बड़ी संख्या में विरोध प्रदर्शन किया। एक तरफ corona की मार झेल रहे विद्यार्थियों को अभिभावक दिल्ली पब्लिक स्कूल मैनेजमेंट द्वारा किए जा रही बेतुकी बातें और फीस ऐंठने का हो रहा कामकाज, इन सब बातों से सख्त नाराज है। लॉकडाउन लगने से पहले ही आर्थिक दिक्कतों से जूझ रहे अभिभावक अब फीस वसूली को लेकर काफी चिंतित है। पेश है हमारे संवाददाता संजय मेरे इनकी ये ग्राउंड रिपोर्ट nagpur के जिलाधिकारी कार्यालय परिसर से। आइए देखते हैं।
इस समय में जिलाधिकारी रविंद्र ठाकरे साहब हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानना चाहेंगे। सर ये बताइए कि जिस पेरेंट्स को जो तकलीफ हो रही थी, जो उन्होंने एक जो ज्ञापन दिया है, क्या उनकी मांगे थी और क्या क्या कहना चाहोगे सर?
नहीं, उनकी कोई तकरारें शिकायतें थी तो वो शिकायतों के बारे में हम अभी तो वो ओरली उन्होंने की थी, हमने लिखित स्वरूप में मांगी है, वो शायद कल मिल जाएंगे हमको।
जी जी
उसके बाद में हम लोग जो है उनसे वो करवाएंगे कि भाई हमको जो स्कूल्स जो है स्कूल्स की तरफ से हम लोग उसका खुलासा भी मंगा लेंगे।
जी।
और एक फाइनली स्कूल मैनेजमेंट और स्टूडेंट्स और पेरेंट्स ये एक ही सिस्टम का हिस्सा है, वो अलग अलग नहीं हो सकते। जो भी कम्युनिकेशन गैप होगी वो हम लोग निकालने की कोशिश करेंगे।
दर्शकों नमस्कार, इस समय में INBCN की टीम जिलाधिकारी कार्यालय के सामने में खड़ी है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तमाम तमाम ऐसे पेरेंट्स आ चुके हैं अपनी कुछ मांगों को लेकर, जो फीस में जो वृद्धि हो रही है या जबरन उगाही जो की जा रही है corona कार्यकाल में, इससे प्रभावित हुए ये तमाम तमाम पेरेंट्स अपने सभी काम धाम छोड़कर यहाँ पे आए हुए हैं। आखिरकार ऐसा क्या हुआ जो इन्हें यहाँ आने की ज़रूरत पड़ी है? हम सीधा रुख करेंगे और यहीं पे मौजूद कुछ ऐसे पेरेंट्स से बात भी करेंगे। हाँ सर, ये बताइए कि आखिरकार आप आज यहाँ पे क्यों आए हो, क्या कहना चाहोगे, क्या मांग है आपकी?
सर, हमारी मांगे तो पिछले एक साल से है जो कि सुनी नहीं जा रही है। हमारी मांग यह थी कि हमारे जो छोटे बच्चे हैं दूसरी, तीसरी और चौथी क्लास के, ऑनलाइन जो कि नहीं पढ़ सकते, लेकिन उसके बाद भी स्कूल ने एक डिसीजन लिया क्योंकि दूसरा कोई पर्याय नहीं था इसका, तो उन्होंने ऑनलाइन क्लासेस चालू की। ऑनलाइन क्लासेस जब चालू की थी उन्होंने, तो उन्होंने ये कहा था कि हम आपसे 100% फीस लेंगे, जो कि हमें एक्सेप्टेबल नहीं थी कि जब ऑनलाइन पढ़ा रहे तो ऑनलाइन की फ़ीस लीजिए। तो ऐसा सब पिछले बार से वातावरण चल रहा है। बच्चों ने ऑनलाइन पूरा साल पढ़ा जो कि उन्हें कुछ समझ में आया नहीं, 25% भी सिलेबस कंप्लीट हुआ नहीं।
अब आप चाहते क्या हो, फाइनल क्या मांग है आपकी?
फाइनल आज हमारे यहाँ आने का विषय यह है कि पिछली 4 मई को माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश जारी किया है। 15% उन्होंने जो है डिस्काउंट की बात कही है कि 15% डिस्काउंट सारे प्राइवेट स्कूल हिंदुस्तान के, भारत देश के जितने भी हैं उनको 15% डिस्काउंट देना है। दूसरा यह है कि उनको किसी भी टाइप से आप जो है ऑनलाइन के माध्यम से, ऑनलाइन से हटा के उनको जो है आप रिजल्ट रोक के या किसी भी टाइप से फ़ोन करके आप उनको परेशान नहीं कर सकते, फीस लेने के लिए उन्हें बाध्य नहीं कर सकते, क्योंकि वैसे ही लोगों के घरों में वातावरण बहुत ख़राब है, लोगों की नौकरियां चली गई है, लोगों के व्यापार नहीं चल रहे हैं।
अगर आपके द्वारा बताए गए तमाम सुझाव और बातों को यदि सरकार, प्रशासन या स्कूल प्रबंधन दरकिनार करती है तो आपकी अगली रणनीति क्या होगी corona के इस कार्यकाल में?
अगर एक साल के बाद भी किसी भी गवर्नमेंट ने हमारे पेरेंट्स की बात नहीं सुनी और इसी तरीके से प्राइवेट स्कूल तानाशाह बन के हमको परेशान करते रहा, तो सारे nagpur के स्कूल जिनमें मैं आज जो मेरे पास 10 से 15,000 20,000 पेरेंट्स की संख्या, उनको सबको लेके इसी पेंडेमिक के टाइम पे मैं रोड पे बैठूंगा, रोड पे आंदोलन करूंगा। आपको जो कार्रवाई करना है आप कर लेना।
तो इस प्रकार का एक इशारा दिया गया। अब देखना ये होगा क्या प्रशासन, सरकार या फिर स्कूल प्रबंधन इससे क्या बात सीख लेती है या यूं ही ढाक के तीन पात जैसा जो कामकाज ये स्कूल संस्था की ओर से जो जारी है क्या वो वैसा ही रहेगा, ये भी एक देखने वाली बात है। लेकिन एक बात तो तय है कि corona अपना प्रभाव, अपना प्रादुर्भाव इतना बढ़ा रही है कि कई लोगों को मौत की नींद भी सुला दी है। एक तरफ लोग corona से परेशान हैं तो वहीं दूसरी ओर शहर के पेरेंट्स बढ़ती कीमत यानी फीस स्ट्रक्चर को लेकर परेशान है। और जो बात करती है प्रशासन या जो बात करते हैं स्कूल के प्रबंधन, वो आखिरकार बातों से मुकर जाते हैं और यहीं पे होता है इस प्रकार का आंदोलन। कहते हैं कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। आखिर ये नवाब कब बनेगा, कब लोग पढ़ेंगे, कब उनके कामकाज अच्छे होंगे, ये देखने के लिए अब पूरे राज्य की निगाहें लगी हुई है। जिलाधिकारी कार्यालय से कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ संजय मीरे, BCN news, Nagpur.